ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में जानेंगे पानी में डूब रही महाभारत काल की द्वारका नगरी से जुड़े हुए कुछ एक रहस्यों के संबंध में। जी हाँ, गुजरात राज्य के पश्चिमी सिरे पर समुद्र के किनारे स्थित चार धामों में से एक धाम और सात पवित्र पुरियों में से एक पुरी है द्वारिकापुरी। जी हाँ, जहाँ द्वारिकाधीश भगवान श्री कृष्ण की आराधना होती है। आइए जानते हैं इससे जुड़े हुए इतिहास और रहस्यों के संबंध में। पौराणिक कथाओं के अनुसार महाराजा रैवतक के समुद्र तट पर कुश बिछा करके यज्ञ करने के कारण ही इस नगरी का नाम पहले कुशस्थली था। हरिवंश पुराण के अनुसार कुशस्थली के उजाड़ होने के बाद श्री कृष्ण के आदेश पर मायासुर और विश्वामित्र ने यहाँ एक भव्य नगर का निर्माण किया जिसका नाम द्वारका रखा गया। कई द्वारों का शहर होने के कारण द्वारका को द्वारावती, कुशस्थली, आनर्तक, ओखामंडल, गोमती द्वारिका, चक्रतीर्थ, अंतर्द्वीप, वारिदुर्ग, उदधि मध्य स्थान भी कहा जाता है। इस नगर में विशालकाय सभा मंडप था। समुद्री व्यापार के लिए बंदरगाह भी था। कहते हैं कि शहर में सोना, रजत और रत्नों के साथ ही सात लाख महल थे। इसके अलावा वनस्पति उद्यान और झील भी थी। जैन सूत्र अंतकृत दशांग में द्वारका के बारह योजन लंबे, नौ योजन चौड़े विस्तार का उल्लेख मिलता है तथा इसे कुबेर द्वारा निर्मित बताया गया है और इसके वैभव और सौंदर्य के कारण इसकी तुलना अलका से की गई है। बहुत से पुराण मानते हैं कि कृष्ण अपने अठारह साथी और कुल के साथ द्वारका आए थे। यहाँ उन्होंने छत्तीस साल तक राज किया। उनके देहांत के दौरान द्वारका नगरी समुद्र में डूब गई और यादव कुल नष्ट हो गया। यह भी कहा जाता है कि धृतराष्ट्र की पत्नी गंधारी और ऋषि दुर्वासा ने यदुवंश के नष्ट होने का श्राप दिया था, जिसके चलते द्वारका नगरी नष्ट हो गई थी। एक मान्यता यह भी है कि यह नगर अरबी समुद्र में छह बार डूब चुका है और वर्तमान द्वारका सातवां शहर या नगर है जिसको पुराने द्वारका के पास पुनः स्थापित किया गया है। वर्तमान की द्वारका नगरी आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित है। द्वारकाधीश मंदिर का वर्तमान स्वरूप सोलहवीं सदी में निर्मित हुआ था। यहाँ पहले कई मंदिर थे लेकिन मुगलों ने उन्हें तोड़ दिया। द्वारकाधीश मंदिर के गर्भगृह में चांदी के सिंहासन पर भगवान कृष्ण की श्याम वर्णी चतुर्भुज प्रतिमा विराजमान है। यहाँ उन्हें रणछोड़ जी भी कहा जाता है। कहते हैं कि इस मंदिर की जगह पहले निजी महल और हरिगृह था। वर्तमान में द्वारका दो हैं, गोमती द्वारिका, बेट द्वारिका। गोमती द्वारिका धाम है, बेट द्वारिका पुरी है। बेट द्वारिका के लिए समुद्र मार्ग से जाना पड़ता है। द हिंदू की एक रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस में सबसे पहले द्वारका नगरी का excavation Deccan College Pune, department of archaeology और गुजरात सरकार ने मिलकर के किया था। इस दौरान करीब 3000 साल पुराने बर्तन मिले थे। इसके बाद आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंडर वाटर आर्कियोलॉजी विंग को समंदर में कुछ तांबे के सिक्के और ग्रेनाइट स्ट्रक्चर भी मिले थे। इसके बाद में पूरा नगर खोज लिया गया था। जी हाँ, तो ये कथा रही द्वारका नगरी की। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो जब भी लेकर के आए नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए ताकि अन्य लोगों को मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।